स्वागत बताओं दोस्तों मैं देश गुत्ता आपका आपके अपने चैनल मार्केटिंग पंडास के दोस्तों आज की जो वीडियो है यह बहुत ही यूश्पुल है हर बिजनसमेंट के लिए हर एंटरपेंडियोर के लिए और हर डिजिटल मार्केटर को इसकी कभी ना कभी जर्वत पड़ती ही है जोस्तों गुगल के नैगेटिव रिव्यूज कैसे रिव्यूज करें यह जैनुट परसंट जैन्वन एफेक्टिव और विश्वस्ने तरीका है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं पिश्में कुछ भी ऐसा नहीं है जो मैं आपको बता पर बर्प नहीं करेगा प्रोप पर जो गूगल का बताया हूं तरीका है वही मैं इसके एक्स्प्रेंट कर रहा हूं उसको फॉलो किजिए अगर आप उसको फॉलो करोगे और आप जैन्वन हो किसे ने आपको ना खराब करने के लिए या किसे आपको कंपनी को डाउन करने के लिए पर्सनल इसमने निकालने के लिए चीज करी है और आप उसकी खिलाब स्टैंड ले सकते हो तो मैं 100% शौड हूं आप इस प्रोसेस को फॉलो करके गूगल से नेगेटिव वीडियो हटवा सकते हो तो अन्त तक इस वीडियो को देखिएगा बहुत सिंपल प्रोसेस का नाम मैंना मीडिया भाई एलल पिए ठीक है तो मीडिया बइल पी टालते ही यहां पर राइट रॉटमेंट साइट पे से information आं जाते हैं तो हमारे से सत्रा ठीक हैं तो रिजे से 100 मीडिया भाईललपी Tam नीचे आ रहे हैं तो हम्हें चाहिए या तो तर Кलिक करता हुँ थिसका अब यह जो दो लोग है इनोंने हमें lowest दे रखी है वाकिय हमारे सारे सही है अब मेरे को इनको जो review है अगर इनोंने सही review नहीं दिया और अगर इस जैन्वन नहीं है मेरे पर proof भी है और मैं इनको गलत साबिक भी कर सकता हूँ और इस वर मैं इनको हटाना चाहूं रिव्यूस को तो कैसे कर सकता हूं तो यह आप देखिए हैं आपर flag का एक option आता है तो यह से ही मैं इस रिवी को हटाना चाहता हूं तो यहाँ पर click करूंगा flag as inappropriate तो मैंने click करा flag पर अब जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर click करा तो आप देख सकते हैं you have located one or more reviews that you believe warrant removal from google जो कि हम चाहते हैं कि google से remove कर दिये जाएं अब यहाँ पर हमें अपना email address डालना होगा तो यह हमने अपना email address डाल दिया क्योंकि जिस से हमारा यह google my business का account है media भाई का ठीक है और यहाँ पर हमने डाला violation type कि मतलब यह जो post है contains hateful violent या console content करी कर रही है this post contains advertising और spam तो जो भी आपको लगता है यह conflict interest के हिसाब से और रखा है या off topic है तो जो आपको अपने हिसाब से genuine reason लगे उसको ऐसे आप select कीजे और इसको submit कीजे तो जैसे आप इस submit करोगे हाँ पर submit हो जाएगा और आएगा thank you your report has been submitted ठीक है दोस्तों अब एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ generally दोस्तों होता क्या है कि जब हम review करते हैं हम भले सही है और जिसने review करा वो गलत है और हमें पता है वो गलत काम कर रहा है तो आप अपने जो genuine customers होते हैं जो आपको genuinely जानते हैं जिनको आप पर trust है या आपके friends बगार होगा है आप उनको भी कह सकते हो कि वो अपनी Google की ID से Gmail की ID से वो भी उस particular comment को जाके flag करें अगर वो आपको सही में support करना चाहते हैं और सही हो आप गलत नहीं हो तो आप सही step ले सकते हो तो लोग जो customers होते हैं आपके अगर उनको आप में believe है तो वो भी आपके सही stand पे खड़े होंगे तो आप अपने flag को करोगे साथ में अगर आपके दो-चार friends या customers जो आपके poor believe करते हैं आपकी services से खुश है वो अगर उसको flag करेंगे अपनी ID से तो और ज़्यादा जल्दी chance हो जाते हैं उस review के हटने के ठीक है क्योंकि ये totally google पे depend है कि उस review को हटाता है नहीं हटाता है मगर अगर आप सही हो तो हटने के chance से ज़्यादा होते हैं और यही आपके customers और लोग support करें और उस particular bad review को wrong review को सब अगर flag करें अपने ID से तो बहुत ज़्यादा chance हो जाता है वो review हटने का तो एक तो तरीका ये भी है तो यह आपके customers और friends ले सकते हो तीसरी चीज़ दोस्तों अगर जैसे हम यहाँ पर account में है this time अब हम देखें तो दोस्तों यहाँ पर गए और हम यहाँ पर अपने अमने login कर रखें अब हम अपने account में enter करते हैं माई business वाले में ठीक है तो जब हम अपने account में जाएंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं अपने पुरी डिटेल देख सकते हैं, अब हम नीचे आते हैं, बिल्कुल बॉटम में आ जाईए, हमने रिपोर्ट तो कर दिया है अपनी आईडी से, बट एक और तरीका है, यहाँ पर हेल्प का नीचे बटन आ रहा है, हेल्प पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर क्लिक करने के ब जैसे हम यहाँ क्लिक करेंगा, आप देखें, दो चीज हैं, फ्लैग रिव्यू फोर रिमूवल, हमने फ्लैग तो कर दिया है, बट वो यह कह रहा है, कि at least 3 दिन, मतलब 72 घंटे आप वेट कीजिए, तो आप वेट कीजिए, अगर 3 दिन तक वो रिव्यू नहीं हटते, तो आपको क्या करना है, अगर 3 दिन से ज़्यादा होगा, कॉंटेक्ट सपोर्ट पर क्लिक कीजिए, यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों, जैसे ही आप नीचे को आओगी, यह देखिए, यहाँ पर आप अपने डिटेस दीजिए, वोट इस जो नेम, ठीक है, रिलेशन सेप, क्या बिजनस ओनर हो, कौन हो आप, आप गुगल एक्सपर्ट क्या आप से कैसे बात करें, कॉल करें, इमेल करें, कैसे करें, आप काल पर भी क्लिक कर सकते हो, जैसे भी आप चाहो, अपना बिजनस ने, मेट अटेश वगरा, सारे डिटेल्स प्रपर डालिए, ठीक है, यहा तो अगर आपने ऐसी कोई डाले हैं और अबस ऐसी कोई रिलेटेड रिक्वेस्ट चाहिए तो उनको भी यहां पर आप यहां पर डाल सकते हो ठीक है तो यह एक आपके पास एक्से इंफॉर्मिशन हो जाती है जो आपने यहां पर डाली और इसको प्रॉपर पूरा फिल करके सही से सब्मिट कर दो जैसे आप सब्मिट करोगे यह भी एक्सिलेरेट करेगा तेरी से और कस्टमर सपोर्ट पर आपकी बात हो पाएगी मेल पर कॉल गे तुरू तो आप डेफिनेटल अगर सही हो तो आप गलत रिव्यूज हटवा सकते हो दोस्तों अगर हमने कुछ गलत करा है नहीं तो गलत से डरना कहीं ऊसके कि खरफ स्टैड लेना है तो आपके कस्टमर्स भी हल्प कर सकते हो आप रिपोर्ट भी कर सकते हो यह आप ट्राइ कीजी और आप देखिए आप की गलत रिव्यूज हटेंगे तो दोस्तों आज आज में जाना गूगल के डेगेटि रना रहें जोंकि आपको जॉब रेने में जो इसे कि अपने परियर बढूने चाहते हैं जो सब्सक्राइब किसे